26 सितंबर और 27 सितंबर का दिन तुलाराशी के लोगों के लिए कैसा होने वाला है? जै मातादी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल अमरिता एस्ट्रो में और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन दो दिनों के राशी फल के बारे में इन दो दिनों में जो ग्रहों की इस्तिती है, नक्षत्र है, योग है वो कैसे आपकी दिनचरिया को प्रभावित करेंगे? क्या चीजी अच्छी होंगी, क्या उपाय करने हैं, क्या सावधानिया रखनी हैं, यह सब कुछ आपको जानने को मिलेगा तो बस एक चोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं, तो सब्सक्राइब जरूर करके जाएं तो चलिए पहले ग्रह नक्षत्रों की इस्तितिक के बारे में हम यहां जानकारी ले लेते हैं अभी जो 26 सितंबर का दिन है, यह गुरुवार का दिन है, और क्रिशन पक्ष की नव मीति थी दोपहर तक है, साड़े बारा तक उसके बाद दस मीति थी प्रारम्ब हो जाएगी पुनर्वसु नक्षत्र और रात्री में पुष्ण नक्षत्र भी लग जाएगा परिहनाम का योग बना हुआ है, चंद्रमा मिथुन राशी में हैं शाम पांच बज कर तेहरा मिनट तक उसके बाद करक राशी में आ जाएगे और सूर्य कन्य राशी उत्रा फालगुनी नक्षत्र में लेकिन आज सूर्य के नक्षत्र का भी परिविर्टन होगा और वो हस्त नक्षत्र में प्रवेश करेंगे आप देखे यहां कई ऐसे योग बनेंगे आज के दिन बहुत पावर्फुल योग बनने वाले हैं सबसे पहले सरवार्त सिद्धी योग बन रहा है जो पूरा दिन बनेगा दूसरा अमरत सिद्धी योग बन रहा है जो पूरा दिन बनेगा और एक जो सर्वस्ष्ट योग है वो है गुरू पुष्य योग आज गुरु पुष्य योग का निर्मान होगा जो बहुत ही शुब है साथ में सूर्य के नक्षत्र का तो परिवर्तन हुआ ही है 27 सितंबर शुकरवार का दिन और क्रश्न पक्ष की 10 मीति थी दोपहर 1 बज कर 20 मिनट था उसके बाद एक काद शितिती प्रारंब हो जाएगी और पुष्य नक्षत्र रहेगा शिव नाम का योग बन गया करकराशी के चंद्रमा है सूर्य कन्याराशी हस्त नक्षत्र में है अब इस दिन जो ग्रहों की स्थितियां हो चुकी है इनका जो प्रभाव है वो कैसे आपके हर एक शेत्र को प्रभावित करने वाला है तो सबसे पहले मैं बात करूँगी 26 सितंबर के बारे में जिस दिन योग बहुत अच्छे हैं तो यहां अगर 26 सितंबर को देखा जाए तो आपको बस अपनी हैल्थ का दिहान रखने के आवाशकता है तो अगर आप पिछले कुछ दिनों से काफी बिजी चल रहे थे तो थोड़ी थकान का अनुभव आप कर सकते हैं थकान हो सकती है जिसके कारण आपका मन काम करने का ना करे ऐसा हो सकता है तो उसके लिए एक तो रेस्ट बहुत जरूरी है और साथ में आपको पोश्टिक आहर बहुत जरूरी है जो आपका जो एनरजी लेवल है उसको उठाए रखने में काफी एहम कारगर सावित होगा अब बाकी चीजों की बात करते हैं तो अगर आप लोन लेना चाह रहे थे और काफी दिनों से आप बड़ा चक्कर काट रहे हैं लोन लेने के लिए तो मैं कहूंगी वो डील आपके फाइनल हो सकती है आज का दिन उन चीजों के लिए अच्छा है ये जो योग बने है ना मैंने जिन योगों की बात की बुदादी तराज योग पहले से बना है नक्षत्र का भी परिवर्टन हो गया सूर्य का और साथ में सरवार सिद्धी अमरत सिद्धी दे कि ये जो योग है ना ये काम को सिद्ध कराने के लिए अच्छा है यानि कि अगर आप प्रियास करते हैं तो कहीं न कहीं कारे के सिद्ध होने की संभावनाए बढ़ जाती है और गुरु पुष्य योग बनेगा हलाकि ये रातरी में बनेगा तो आज आपके लिए बहुत एहम दिन साबित हो सकता है आपके लिए ऐसी कामों के लिए जैसे लोहन वगेरा मिल गया जिस पर आप यकीन करते हैं वो आपको कुछ बाते बता रहा था वो सकता है वो सारी सच बाते ना बताएं आपके अंदर एक बड़ी क्वालिटी है अगर आप तुलाराशी के जात को देखे ना तो बड़े हसी मजा किया स्वभाव के मिलेंगे आपको तो ऐसा जो दूसरों को खुश करने की शमता आपके अंदर है वो कई बार आपके ओपर बड़ी हावी भी हो जाते क्योंकि हर किसी को खुश करना बड़ा आसान काम नहीं है ना आप हर किसी को खुश कर सकते हैं तो ऐसी सिथिमें आप थूरा बीच में ऐसे फज सकते हैं कि मुश्किल से हल जो है講 वो निकले ही नहीं तो बिलग्ल भी मन में इस चीज़ को ना रखें कि आपको सबको प्रिसन करके चलना है सबको खुश करके चलना है आपके कारिया अटके हुए थे अठके हुए कामों को आप पूरा कर पाएंगे उसके बाद घर से बाहर निकलेंगे और साथ में आप अपने जीवन को enjoy कर पाएंगे अपने जीवन साथ ही के साथ बाहर जाना है family को लेकर बाहर जाना है प्रेम जीवन से जुड़े हैं भी बिता सकते हैं घर के कुछ घर से जुड़े हुए काम काश कर लें किसी भी तरह के हो सकते हैं साफ सफाई के हो सकते हैं रेनोवेशन के हो सकते हैं बाहर का कोई काम हो सकता है तो ये दिन आपके परिवारिक जीवन के लिए भी बहुत अच्छा है विवाहिक जीवन को आप आप चाहेंगे कि वो बहुत सुखद रहे और उसके लिए आप प्रियास भी कर रहे हैं और प्रियास जब आप कर रहे हैं तो उम्मी से जादा वो प्रियास आपके रंग ले कर आएंगे तुलाराशी के जातकों के लिए जो student है उनके लिए मैं कहूं तो सिक्षा प्रतियोगिता के शेत्र में विशेस रूप से अच्छी सफलता मिलने के योग बने हुए है अब आपकी वाने पर आजाते हैं वाक पटुता इसकी वज़ए से विशेस रसमान की रापती हो सकती है आज इनकम के सोर्सेज बन सकते हैं भाग दोड थोड़ा जादा रहेगी तो मैंने का हेल्थ का ध्यान रखना है तो जब भाग दोड़ भी अगर रहेगी तो वहाँ भी हैल्थ इशू आ सकते हैं तो बस हैल्थ का ध्यान रखने के आवशक्ता है ही आपको क्योंकि ये सारे काम जब हो सकते हैं जब आपको अपकी हैल्थ अच्छी है आपका एनरजी लेवल अच्छा है जीवन साती का सही योग प्राप्त होगा और जहां आपको अवशक्ता होगी वहाँ वाँ आपके लिए खड़े मिलेंगे और कोई भी यात्रा करते हैं तो वो लाप्रद रहेगी यात्रा पर जाने का संकेत भी दिख रहा है सफलता मिलने का योग भी बन रहा है आप सत्ताई सितंबर की बात कर लेते हैं सत्ताई सितंबर का जो दिन है तुला राशी के जातकों के लिए देखिए आपके राशी के स्वामी कौन है शुकरदेव है जो आपके लगन में बैठे हुए है मालवे नाम का राजियोग भी बना रहे है तो एक तो तुलाराशी के जातकों के लिए ये बहुत अच्छा समय चल रहा है, मैंने इसके उपर पहले भी वीडियो वनाई थी, बहुत अच्छा समय चल रहा है, जो आपके किये गए प्रयासों के दुवारा आपको अच्छे रिजर्ट दिला सकता है, राजनिति के शेत्र में काम कर रहे हैं, राजनिति के शेत्र से जड़ना चाहते थे, तो महां जाने का आवसर, महां जड़ने का आवसर मिलेगा, सांसारिक सुख, इनकी प्राप्ती होगी, परिवार में हर्श कारेकरम होंगे, किसी का बढ़रे बगरह हो सकता है, उसको का पिरयोग कर देते हैं समझ नहीं आता कि अप्रतिक्रिया क्या दें ऐसी सथी में कुछ भी कहने से अच्छा है थोड़ा शान्त रहें आप निजर अन्दाज करेंगे जितना उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा और कोई भी जिम्मेदारी को तो आप हमेशा निभाते हैं ल मिलने का आपके लिए बन सकता है कि जहां जाकर भी आपको खुशी हो और महतवपूर्ण काम में आपकी गती आएगी, आपका एनरजी लेवल बढ़ता हुआ दिखाए देगा, ऐसे लोगों से मिलकर तो वहाँ चीजें कही न कहीं आपके लिए बड़ी फाएदेमन बनी हुई है आभी श्रादपक्षि चल रहे हैं, इंतिथियों में आने वाले श्राद आप कर सकते हैं जो अगर आपके श्राद हैं, इंतिथियों में तो और नहीं है तब भी दानपुन्य के कारे जरूर करें दायन पुन्य में आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ जरतमन लोगों को खाना खिलाना है और कुछ नहीं करना है कुछ ना कुछ खिलाएं जरूर ये एक ऐसा उपाय है कहते हैं कि अन्न का दान महादान होता है और जब स्राद पक्ष में आप बड़ी इच्छा से अपने जब किसी को खाना खिलाते हैं भोजन खिलाते हैं तो वो भोजन आपके पित्रों को लगता है और आपके पित्र प्रसन होते हैं और आपको आशिरवाद देख कर जाते हैं चाहे वो आपके पित्रों के श्राद का दिन है और नहीं है तब भी तो इस कार्या को करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें